Hello everyone, welcome to our YouTube channel Technical Society. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो यार आज की हमारा जो टॉपिक है वो है नंबर बेस्ड कन्वर्जन, ठीक है। तो बच्चों को बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है और आप यूट्यूब पे जाएंगे तो इसके सब टॉपिक का ही वीडियो मिलेगा, ठीक है। सारी चीज़ें, सारी कन्वर्जन एक वीडियो में नहीं मिलेगा। तो हमने क्या किया है कि ये जितने भी टाइप के कन्वर्जन आपके एग्जाम में आते हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आते हैं या यूनिवर्सिटी के एग्जाम में आते हैं, स्कूल के एग्जाम में आते हैं, सारे कन्वर्जन को हमने एक जगह पे सॉल्व करके आपको दिखाया है, ठीक है। बहुत सारे टेक्निक, बहुत सारे ट्रिक हम लगाएंगे जिससे कि इनको हम जल्दी सॉल्व आउट कर पाए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो नंबर बेस्ड कन्वर्जन के ऊपर, ठीक है। लेकिन उसके पहले आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। तो आइए चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें क्या-क्या पता होनी चाहिए इस वीडियो देखने से पहले, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे हमने बहुत सारे यहाँ पे प्रॉब्लम लिखे हुए हैं, ठीक है, जिनको कि हम थ्रू आउट वीडियो इनको सॉल्व करेंगे, ठीक है। लेकिन इस वीडियो को देखने से पहले आपको कुछ चीज़ें पता होनी चाहिए, वो मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो, ठीक है। तो मान लीजिए सबसे पहले जो हमारा number system होता है उसमें एक आता है Decimal नंबर, ठीक है। आप सबने नाम सुना होगा Decimal नंबर। अब इसका बेस कितना होता है ये आपको पता होना चाहिए। इसका बेस होता है टेन, ठीक है। और जो इसका रेंज होता है वो कितना होता है, zero one two three four five six seven eight and nine, ठीक है। ये जो जितना बेस होता है ना, तो बेस माइनस वन तक यहाँ तक इसका रेंज होता है, ठीक है। जीरो से लेके बेस माइनस वन सबका रेंज होता है, zero to base minus one हमारा क्या होता है, रेंज होता है, ठीक है। अब सेकेंड हम किस पे बात करने वाले हैं, binary नंबर पे, ठीक है। तो अब binary number system क्या होता है वो आपको बताते हैं, ठीक है। तो इसका बेस कितना होता है, इसका बेस होता है टू, ठीक है। तो इसका रेंज कितना हो जाएगा, इसका रेंज हो जाएगा जीरो वन, ठीक है, क्योंकि हमने क्या बताया रेंज की value zero to base minus one, ठीक है। तो टू माइनस वन कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो और तीसरा उसके बाद आपका सबसे इंपॉर्टेंट आता है Octal नंबर, ठीक है। अब Octal नंबर में क्या होता है, इसका बेस कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, ठीक है। आ, इसका बेट बेस हो जाएगा एट, ठीक है। तो इसकी रेंज कितनी हो जाएगी, zero one two three four five six and seven, ठीक है। Zero to base minus one, ठीक है। I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया। अब चौथे नंबर पे क्या आता है, Hexadecimal, ठीक है, Hexadecimal नंबर, ठीक है। अब इसमें क्या होता है ये आपको हम समझाते हैं। तो जो इसका बेस होता है वो कितना होता है, सिक्सटीन होता है, ठीक है। हाँ, तो इसका रेंज कितना हो जाएगा, जीरो टू फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए लिख लेते हैं, zero one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, thirteen and fourteen and fifteen, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है क्या, कि जो यहाँ पे टेन है, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, ए बोलते हैं, इलेवन को बी बोलते हैं, ठीक है, और ट्वेल्व को सी बोलते हैं, थर्टीन को डी बोलते हैं, और फोर्टीन को ई बोलते हैं, और फिफ्टीन को एफ बोलते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, जीरो से लेके एफ तक इसका रेंज हो जाएगा, ठीक है। अब सेम ऐसे ही क्या होता है कि बेस फोर भी होता है, ठीक है, अब बेस फोर भी होता है, ठीक है, बेस इक्वल टू फोर, तो इसका रेंज कितना हो जाएगा, जीरो टू थ्री हो जाएगा, ठीक है। आ, ऐसे ही अगर किसी ने आपको बेस थ्री बोला तो आप रेंज कितना हो जाएगा, बेस इक्वल टू थ्री है तो जीरो टू टू इसका क्या हो जाएगा, रेंज हो जाएगा। तो इसके अंदर जो वैल्यू आएंगे वो जीरो वन टू आ जाएंगे, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको इतनी चीज़ें समझ में आ गई हैं तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना कन्वर्जन का वीडियो, ठीक है, और वहाँ पे आपको सारी डाउट, सारी चीज़ें आपकी क्लियर हो जाएंगी। लेकिन उससे पहले आपको ये चीज़ें अच्छे से अपने दिमाग में बैठा लेनी है, ठीक है। तो हम चलते हैं अपने कर, अपने कन्वर्जन को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो जो हमारा सबसे पहला कन्वर्जन है वो कौन सा है, आइए देखते हैं, ठीक है। तो हमारा सबसे पहला कन्वर्जन है वो है binary to decimal, ठीक है। तो हमारे पास एक binary नंबर है और उसको किस में कन्वर्ट करना है, Decimal में कन्वर्ट करना है। तो हमारे पास यहाँ पे binary में क्या है, वन जीरो जीरो वन है, ठीक है, और इसको किस में कन्वर्ट करना है, Decimal में। तो आपको सबसे पहले एक चीज़ पता होनी चाहिए, ठीक है, कि जब भी हम binary to decimal में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, तो हमें क्या करना है, ये देखो जो भी हमें हमें गिवन है ना उसे यहाँ पे लिख लो, ठीक है, यहाँ पे हमने लिख लिया। और फिर उसके बाद क्या करो, आप इनके ऊपर टू की पावर में लिखना चालू करो, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक है, ऐसे लिखना चालू करो। उसके बाद आपको क्या करना है वो बताते हैं। देखो टू की पावर थ्री आया ना वन के ऊपर, ठीक है, तो टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई वन कर दो, ठीक है, और फिर यहाँ पे प्लस कर दो, ठीक है, और फिर टू की पावर टू है, ठीक है, और मल्टीप्लाई जीरो कर दो, फिर यहाँ पे प्लस कर लो, टू की पावर वन है, ठीक है, हाँ, उसके बाद यहाँ पे क्या करो, मल्टीप्लाई जीरो करो, ठीक है, प्लस कर दो, टू की पावर जीरो है, ठीक है, मल्टीप्लाई वन करो, ये ये बताओ कितना आ जाएगा, टू की पावर थ्री कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा, ठीक है, प्लस टू की पावर टू कितना हो जाएगा, फोर होगा, मल्टीप्लाई जीरो तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, ये भी कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये टू की पावर जीरो कितना होता है, वन होता है, one multiply one equal to one होता है, तो ये टोटल कितना आ गया, नाइन आ गया, ठीक है। तो इसकी वैल्यू कितनी हो गई, हाँ आपको समझ में आती है, वन जीरो जीरो वन का वन का अगर हम Decimal में कन्वर्ट करते हैं तो इसकी वैल्यू आ जाएगी नाइन, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, ठीक। तो चलिए एक एग्जाम्पल और लेके आपको इसे हम समझा देते हैं, जिससे कि आपका बिल्कुल डाउट जो भी मन में होगा वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। हमने ये ले लिया, ठीक, इसको कन्वर्ट करना है Decimal में। अब आपने क्या किया, सिंपल सा जो हमने बताया था, वन लिख लिया, वन लिख लिया, जीरो लिख लिया, जीरो लिख लिया और वन लिख लिया, ठीक है। और इसके ऊपर आपने क्या किया, टू की पावर जीरो से चालू किया, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, ठीक है। अब सिंपली इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, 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 इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। उसके बाद क्या करना है, सबको आपस में प्लस कर देना है, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो इसको हम करके देखते हैं। तो टू की power four multiply one plus two की power three multiply one plus two की power two multiply zero plus two की power one multiply zero plus two की power zero multiply one equal to कितना आ जाएगा। तो यहाँ पे देखो तो ये सिक्सटीन हो गया plus eight plus zero plus zero plus one, ठीक है। तो ये टोटल आ गया आपका कितना, ट्वेंटी फाइव। तो ये कितने का हो गया, ये हो गया ट्वेंटी फाइव का binary नंबर, ठीक है। तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया। तो अब हम आ, आगे चलते हैं, ठीक है। अभी हमने क्या देखा कि ये सिंपल binary में था और हमने Decimal में कन्वर्ट कर लिया। अभी देखो यहाँ पे binary में ही क्या हुआ कि अगर पॉइंट आ जाता है, ठीक है, Decimal आ जाता है, तो उस टाइम पे आप इसे कैसे सॉल्व आउट करेंगे, आइए उसको हम देखते हैं और समझते हैं, ठीक। तो सिंपली इसमें भी क्या करना है, जैसे कि हमने पीछे किया ना, सेम काम करना है। क्या करना है कि वन लिख लिया, जीरो लिख लिया, वन लिख लिया, वन लिख लिया, जीरो लिख लिया, जीरो जीरो एंड वन, ठीक है। इनको हमने क्या किया, लिख लिया, ठीक है। उसके बाद कहाँ पे Decimal है, यहाँ पे Decimal है, तो यहाँ पे आप Decimal लगा लीजिए। अब आपको क्या करना है, देखो अभी तक इसका हम कैसे निकालते थे, टू की पावर जीरो से चालू करते थे, ठीक है, और आगे हम चलते थे टू की पावर जहाँ तक हम जा पाए, ठीक है। तो सेम काम हम यहाँ पे करते हैं, टू की पावर जीरो से चालू हुए, ठीक है, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, यहाँ तक हम आ गए, ठीक है। अभी पीछे वाले को भूल जाइए, Decimal के बाद वाले को, इसका हम बताते हैं आपको क्या करना है। अब देखो यहाँ से क्या करना है आपको कि यहाँ से बहुत सिंपल सी बात ये है कि आपको टू की पावर माइनस वन से स्टार्ट करना है, टू की पावर माइनस वन, टू की पावर माइनस टू और टू की पावर माइनस थ्री, ठीक है। यहाँ से आपको क्या करना है, minus one, minus two, minus three, ऐसे पीछे की तरफ आपको जाना है, ठीक है। इधर आप जीरो से स्टार्ट करके आगे की तरफ जाएंगे और यहाँ पे माइनस वन से स्टार्ट करके माइनस में आप पीछे की तरफ जाएंगे, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया। अब सिंपल वही काम करना है, इन दोनों को मल्टीप्लाई, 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 इनको मल्टीप्लाई करो, इनको मल्टीप्लाई करो, इनको मल्टीप्लाई करो, ठीक है। देन उसके बाद क्या किया, इनको प्लस, इनको प्लस, इनको प्लस और इनको प्लस करो और फिर इनको भी प्लस करो, इनको भी प्लस करो, ठीक है। तो आइए इसको हम लिख के पहले देखते हैं। तो ये कितना हो जाएगा, वन मल्टीप्लाई टू की power four plus zero multiply two की power three plus one multiply two की पावर टू प्लस, ठीक है, वन मल्टीप्लाई टू की पावर वन प्लस, ठीक है, जीरो मल्टीप्लाई टू की पावर जीरो, ठीक है। यहाँ तक तो आपका ये वाला हो गया पार्ट, ठीक है। तो ये पार्ट यहाँ तक आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लगा लेते हैं पॉइंट, ठीक है। उसके बाद ये कितना हो जाएगा, जीरो मल्टीप्लाई टू की पावर माइनस वन, ठीक है, plus zero, zero multiply two की पावर माइनस टू, ठीक है, प्लस वन मल्टीप्लाई टू की पावर माइनस थ्री, आई होप आपको यहाँ तक भी क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये कितना आ जाएगा, ये हमारा आ जाएगा सिक्सटीन, ये हो गया, ठीक है, प्लस जीरो प्लस फोर, ठीक है, प्लस टू, ठीक है, आ, ये सिक्सटीन हो गया, ये कितना हो गया जीरो हो गया, ये फोर हो गया, ठीक है, ये टू हो गया और प्लस हो गया और ये जीरो हो गया, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अब ना उसके बाद हम क्या करते हैं, तो इनको इनको करो तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी और ट्वेंटी टू, तो ये ट्वेंटी टू आ गया, ठीक है। अब इसके बाद इनको करते हैं, ठीक है, तो जीरो में मल्टीप्लाई किया। अब देखो टू की पावर माइनस वन का मतलब क्या हुआ, zero multiply one by two, ठीक है, टू की power minus one equal to one by two होता है, ठीक है। टू की power minus two equal to कितना होता है, वन बाई टू का स्क्वायर, ठीक है, equal to one by four होता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, वन बाई टू आ गया, ठीक है। अब plus zero multiply one by two का स्क्वायर, ठीक है, plus one multiply one by two की पावर क्यूब हो गया, ठीक है। हाँ, उसके बाद ये कितना हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, प्लस ये भी कितना आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है, जीरो से मल्टीप्लाई होने के बाद, और ये कितना हो जाएगा, one multiply one by eight हो जाएगा, ठीक है। तो या ये आपका कितना हो गया, वन बाई एट हो गया। अब वन बाई एट को हम क्या बोल सकते हैं, zero point one two five, ठीक है। तो इसका जो हमारा आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, twenty two multi point zero one two five, ये हमारा कितना आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे कितना इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, twenty two point zero one two five. I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आपने क्या किया, सिंपली जो ये हमने ये वाला पार्ट हमने कैसे निकाला, जो कि हमने पीछे जैसे देखा था, ठीक है, टू की पावर जीरो से चालू किया और आगे हम बढ़ते जाएंगे, ठीक है। उसके बाद अगर हमारे पास Decimal आता है, ठीक है, तो उसके बाद वाले में क्या करना है, आपके टू की पावर माइनस वन से स्टार्ट करो, ठीक है, और आप पीछे की तरफ बढ़ते जाओ, ठीक है, टू की पावर माइनस टू, टू की पावर माइनस थ्री, ठीक है, ऐसे आप बढ़ते जाओ, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, जो भी नंबर है इनको आपस में मल्टीप्लाई करो और प्लस करते जाओ, और जो ये वाला रिजल्ट आएगा और जो ये वाला रिजल्ट आएगा इसे Decimal के बाद आपको सिंपली लिख देना है, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। तो आइए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पे, ठीक है। तो binary binary से अगर आपको octal में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे कन्वर्ट कर पाएंगे, ठीक है। आ, तो हमें क्या करना है, binary से octal में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो हमारे पास पहला क्या है कि वन वन जीरो वन टू है, ठीक है, और इसको आपको किस में कन्वर्ट करना है, octal में कन्वर्ट करना है। तो आपको यहाँ पे सिंपली क्या करनी होती है वो हम समझाते हैं। देखो आपको यहाँ पे तीन तीन का पेयर बनाना होता है, ठीक है। हमने क्या किया, ये वन है, ये वन है, ठीक है, ये जीरो है, ये वन है, ठीक है, इसको हमने लिख लिया। अब तीन का पेयर बनाओ, तो तीन का ये पेयर बन गया, ठीक है, और यहाँ पे एक पेयर बनाओगे, ठीक है, तो ये क्या होगा, ये वन बचा, ठीक है, तो तीन का ये पेयर तो बना नहीं, तो दो जीरो अपने आप लगा के इसे तीन का पेयर बना लिया, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है, आपका थ्री का पेयर बनाना है, ठीक है, तीन तीन नंबर का पेयर बनाना है। तो ये तो तीन का बन गया, ठीक है। अब ये एक अकेले बचा तो हमने दो जीरो लगा दिया यहाँ पे। अब बताओ कि ये binary नंबर में ये कितने की वैल्यू होती है, हाँ तो इसको हम निकाल लेते हैं, ठीक है। अभी जैसे हमने पीछे पढ़ा तो टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, ठीक है। इनको मल्टीप्लाई किया, इनको मल्टीप्लाई किया, इनको मल्टीप्लाई किया और फिर प्लस कर दिया, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, टू की power two multiply one plus two की power one multiply zero plus two की पावर जीरो मल्टीप्लाई वन, तो ये कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है, प्लस ये जीरो हो जाएगा प्लस वन, ठीक है, तो ये फाइव आ गया, तो ये कितना आ गया, फाइव आ गया, ठीक है। अब इनका इनका binary निकालो तो कितना हो जाएगा, जीरो जीरो वन। देखो हम आपको बिल्कुल बेसिक से लेके चल रहे हैं, ठीक है, जिससे कि आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो, ठीक है, और आपको कोई भी चीज़ें याद ना करनी पड़े, ठीक है। तो टू की power two multiply zero plus two की power one multiply zero plus two की पावर जीरो मल्टीप्लाई वन, तो ये कितना आ जाएगा, वन, ठीक है, तो ये आ गया वन, ठीक है। तो अगर आपके पास इतना binary में लिखा हुआ है तो उसको octal में आप कन्वर्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, फिफ्टीन आ जाएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे इसे सॉल्व करना है, ठीक है। ठीक है, तो आपको ये चीज़ें समझ में आ गई हैं, ठीक है। Binary से octal में आपको कन्वर्ट करना है तो आपको क्या करना है, तीन तीन का पेयर बनाना है, ठीक है। तीन तीन का पेयर बना के फिर उनका हम क्या निकाल देंगे, binary निकाल देंगे और वही हमारा क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। हाँ, तो एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं जिससे कि आपका कंफ्यूजन बिल्कुल दूर हो जाए, ठीक है। हमने ले लिया वन वन जीरो जीरो वन, ठीक है, और इसका हम क्या निकालने वाले हैं, octal निकालने वाले हैं, ठीक है। हाँ, तो इसको आप कैसे करेंगे, तो आइए सबसे पहले वो हम देख लेते हैं। तो आपने क्या किया, वन लिखा, वन लिखा, जीरो लिखा, जीरो लिखा, वन लिखा। अब देखो तीन का पेयर तो ये बन गया, एक एक दो, ये तीन का पेयर बनाना है, लेकिन यहाँ पे दो ही नंबर है, तो हमने क्या किया कि हमने एक नंबर अपने आप यहाँ पे बना लिया और ये तीन का पेयर हो गया, ठीक है। अब जब इनका आप binary निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। अभी हमने देखा था जीरो जीरो वन का कितना आता है, वन आता है, ठीक है। अब इसका अगर आप निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, टू की पावर टू, ठीक है, मल्टीप्लाई जीरो, यहीं पे लिख लेता हूँ, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, ठीक है। तो इनमें मल्टीप्लाई किया, प्लस टू की power one multiply one plus two की पावर जीरो मल्टीप्लाई वन, तो ये कितना आ जाएगा, ये देखो ये तो जीरो हो गया, ठीक है, प्लस ये टू हो गया और प्लस ये वन हो गया, ठीक है, तो ये कितना हो गया, थ्री हो गया। तो जो हमारा आंसर आना चाहिए वो कितना आना चाहिए, ये देखो यहाँ से थ्री आ गया, ठीक है, यहाँ से वन आ गया, ठीक है, तो थर्टी वन आ गया, ठीक है। हाँ, तो इसका अगर आप octal में लिखते हैं तो कितना आ जाएगा, थर्टी वन आ जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया कि आपको कैसे इसे सॉल्व करना है, ठीक है। ठीक है, तो आपको ये चीज़ें समझ में आ गई। तो अब आगे चलते हैं और आपके मन में थोड़ा बहुत डाउट होगा उसे भी हम क्लियर कर देते हैं, ठीक है। अब ये क्या है कि यहाँ पे फ्रैक्शन में आ गया, ठीक है। अब फ्रैक्शन में आ गया और आपको किसमें कन्वर्ट करना है भाई, इसको octal में कन्वर्ट करना है। तो आप क्या करेंगे, ठीक है, तो सबसे पहले जैसा कि हमने बताया था वैसे ही आप लिख लीजिए one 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 one, ठीक है, zero one zero one zero वन वन, ठीक है, point zero zero one one, ठीक है। अब उसके बाद मैंने क्या बोला था आपको, तीन तीन का पेयर बना लीजिए, ठीक है, तीन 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 का पेयर बनाना हमने चालू किया। ये देखो यहाँ पे तीन तीन का बिल्कुल अच्छे से पेयर बन गया, ठीक है। तो हमें कोई भी जीरो यहाँ पे इंसर्ट नहीं करना पड़ा। यहाँ पे क्या हो रहा था, तीन का पेयर नहीं बन रहा था तो उतने जीरो हम आगे जोड़ दे रहे थे, ठीक है। तो अभी यहाँ पे तीन तीन का पेयर बन गया। अब देखो वन वन वन, इसका अगर हम Decimal निकालें तो कितना होता है, टू की पावर ये कितना हो जाएगा, हो जाएगा टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, ठीक है। तो टू की power two multiply one plus two की power one multiply one plus two की पावर जीरो मल्टीप्लाई वन, तो ये कितना आ जाएगा, टू की power two four plus two plus one, ये कितना आ गया, सेवन आ गया, ठीक है। ऐसा ही सेम आप जब इसका निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। और सेम आप इसका निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, और इसका आप निकाल के देख लेना तो ये थ्री आ जाएगा, ठीक है। ये इसका आप क्या निकाल रहे हैं, ये Binary में है तो इसका Decimal फॉर्म आप सिंपली निकाल रहे हैं और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब आपको प्रॉब्लम हो रहा होगा इसमें, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है वो आपको हम समझाते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको क्या करना है, देखो यहाँ पे हम क्या कर रहे थे, हम हम पीछे से आगे जा रहे थे, ठीक है, तीन तीन का पेयर बनाते हुए, यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से। अब इसमें क्या करना है आपको, यहाँ से आगे से पीछे जाना है, ठीक है, आगे से पीछे जाना है, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या किया, इसका पेयर बनाऊंगा, ठीक है, आ, इसका। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले इसका पेयर बनाया, फिर इसका बनाया, फिर इसका बनाया और देन उसके बाद इसका बनाया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करूँगा, सबसे पहले इसका बनाऊंगा, देन उसके बाद इसका पेयर बनाऊंगा। अब देखो यहाँ पे कोई एक ही नंबर है, ठीक है, और तीन तीन का पेयर बनाना है, तो यहाँ पे मैं क्या कर लूँगा, दो जीरो इंसर्ट कर लूँगा, ठीक है। अब इसका मैं Decimal में अगर इसको कन्वर्ट करूँगा तो ये कितना आ जाएगा, टू की पावर जीरो मल्टीप्लाई टू की power two multiply zero plus two की टू की power one multiply zero plus two की पावर जीरो मल्टीप्लाई वन, तो ये कितना हो गया, वन हो गया, ठीक है। तो ये हमारा आ गया वन, ठीक है। और इसका मैं निकालूंगा तो टू की power two multiply one plus two की power one multiply zero plus two की power zero multiply one equal to zero equal to कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आ गया, फोर हो गया, ठीक है। तो हमारा जो आंसर आएगा वो कितना आ गया, seven six five three point one four, ठीक है। तो जब इसको आप Octal में कन्वर्ट करेंगे Binary को, ये वाले Binary को, तो ये कितना आ जाएगा, seven six five three point one four. I hope आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है, कि ये जो हमारा फोर ये वाला है, ठीक है, तो इसको हम कैसे कन्वर्ट कर रहे हैं binary to Octal, ठीक है। हमने क्या किया, हमने तीन तीन का पेयर बनाते गए, ठीक है। Decimal से पहले वालों को हम क्या करेंगे, इधर से इधर से जब जाएंगे तब पेयर बनाते हुए जाएंगे, ठीक है, और कोई भी पेयर नहीं बनता है तो उसके आगे हम जीरो इंसर्ट कर देंगे, ठीक है। अब Decimal के बाद वालों में क्या करेंगे, हम उल्टा चलेंगे, यहाँ से इधर पेयर बनाते हुए जाएंगे, ठीक है, और ये दोनों नंबर नहीं था, ठीक है, तो यहाँ पे दो जीरो हमने क्या किया था, इंसर्ट कर दिया था, ठीक है। आई होप आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी ना। तो आपको ये binary to octal समझ में आ गया होगा। तो अब हम बात कर लेते हैं, ठीक है, binary to Hexadecimal, ठीक है। तो अभी हमने octal में क्या किया था, तीन तीन का पेयर बना रहे थे। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, चार चार का पेयर बनाएंगे, ठीक है, फोर का हम पेयर बनाने वाले हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं कैसे। तो ये जो हमारे पास binary गिवन है इसको हमने क्या किया, यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, देखो ये चार का हमने एक पेयर ले लिया और फिर यहाँ पे चार का एक पेयर ले लेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक ही नंबर है तो हमने क्या किया, तीन जीरो यहाँ पे इंसर्ट कर लिया, ठीक है। अब इसको binary में कन्वर्ट करिए जरा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक है। टू की power three multiply zero plus two की power two multiply zero plus two की power one multiply zero plus two की पावर जीरो मल्टीप्लाई वन, तो ये कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। इसको ज़रा कन्वर्ट करिए binary में, तो ये कितना आ जाएगा, टू की पावर थ्री, टू की पावर टू, टू की पावर जीरो वन और टू की पावर जीरो, ठीक है। तो टू की power three multiply one plus two की power two multiply zero plus two की power one multiply zero plus two की पावर जीरो मल्टीप्लाई वन, ठीक है। ये सब मैं आप लोगों के लिए बस सॉल्व आउट करा ऐसे, ठीक है। आप अगर इसमें कमांड हो जाएगा आपका तो ये आप बिना देखे देख के ही बता देंगे, ठीक है, कि ये कितना है, ठीक है। तो इस ये कितना हो गया, एट हो गया, ठीक है, प्लस जीरो हो गया, जीरो हो गया, जीरो हो गया और फिर यहाँ पे वन हो गया, ठीक है। तो ये कितना हो गया, नाइन हो गया। तो इसको हम क्या बोलेंगे, नाइनटीन हो जाएगा ये बेस सिस्टम, ठीक है। तो ये जो हमारे पास है ये वाला नंबर है, ठीक है, ये binary नंबर है। तो इसका अगर आप बेस सिक्सटीन में बोलेंगे तो ये कितना हो जाएगा, नाइनटीन हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। तो आपको क्या करना है, बेसिकली चार चार का पेयर बनाना है, ठीक है। अब सेम चीजें यहाँ पे हम करके एक बार देखते हैं, ठीक है। अभी हमने पीछे पढ़ा था ना, ठीक है, हाँ, यहाँ पे binary से octal वाले में, तो हम क्या कर रहे थे, यहाँ पे इधर पीछे जा रहे थे, इधर आगे जा रहे थे। सेम चीजें यहाँ पे आपको करनी है अप्लाई, ठीक है। आइए अब यहाँ पे हमने क्या किया, इनको फिर से हम लिख लेते हैं, ठीक है। One zero one one zero one zero one zero one one, ठीक है। इनको आपको बहुत ध्यान से लिखना है, ठीक है। आपने लिख लिया, उसके बाद आपको क्या करना है, चार चार का पेयर बनाना है, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, ये हमने पहला पेयर बना लिया, ये हमने क्या किया, दूसरा पेयर बना लिया, और यहाँ पे हमने क्या किया, तीसरा पेयर बना लिया। लेकिन लेकिन यहाँ पे तीन नंबर हो रहे थे तो हमने एक जीरो क्या किया, यहाँ पे इंसर्ट कर लिया, ठीक है। जैसे एक जीरो हमने यहाँ पे इंसर्ट किया और ये हमारा कितना हो गया, हो जाएगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। तीसरा पेयर यहाँ पे बन जाएगा, ठीक है। अब देखो चार का एक पेयर बनाना था तो एक पेयर हमने ये बना लिया, तो इधर हम इधर से पेयर बनाते हुए जाते हैं और यहाँ पे इधर से पेयर बनाते हुए जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे कोई नंबर एक होता मान लीजिए, ठीक है, तो हम एक पेयर यहाँ पे ऐसे बनाते हैं, ठीक है, दूसरे नंबर पे, ठीक। लेकिन अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं है तो इसको हम हटा देते हैं, ठीक है, और जो हमारा प्रॉब्लम है इसको हम सॉल्व आउट करते हैं, ठीक है। अब देखो इसका एक बार आप Binary निकाल के देखो तो कितना आ जाएगा, आ, ये देखो टू की पावर जीरो है, टू की पावर वन है, टू की पावर टू है, टू की पावर थ्री है, टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई वन कितना हो गया, एट हो गया, ठीक है, ये जीरो हो गया, ठीक है, और ये कितना हो गया, टू हो गया, और ये कितना हो गया, वन हो गया, तो ये कितना हो जाएगा, ten and ten plus one कितना हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा। लेकिन आपको क्या पता है सिक्सटीन में इलेवन, जब बेस हमारा सिक्सटीन होता है तो इलेवन को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, आपको पता है, हाँ पता है, बिल्कुल पता है, हमने अभी लास्ट में इसलिए आपको ये समझाया था, ठीक है। देखो 11 को हम क्या बोलते हैं, बी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो 11 को हमने क्या बोला है, बी बोला है, तो सिंपल सा हम जाएंगे और अब यहाँ पे जहाँ पे 11 हमारा आया था उसे हम क्या बोल देंगे, बी बोल देंगे, ठीक है। अब देखो सेम इसका भी निकाल के हम देखते हैं, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक है। हाँ तो ये कितना हो जाएगा, देखो टू की पावर थ्री मल्टीप्लाई वन कितना हो गया, एट हो गया, प्लस जीरो हो गया, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू और ये हो जाएगा जीरो। अब ये कितना हो गया, टेन हो गया। अब टेन को हम क्या बोलते हैं, ए बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद अब यहाँ पे हम बातें कर लेते हैं, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, जीरो प्लस टू की power two multiply one equal to four, ठीक है, प्लस जीरो प्लस ये कितना हो जाएगा, टू की power zero multiply one equal to one, तो ये कितना आ गया, फाइव आ गया, ठीक है। तो ये ये चीज़ें आपको यहाँ तक समझ में आ गई। तो अब उसके बाद हम चलते हैं यहाँ पे टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, देखो ये जीरो हो जाएगा प्लस जीरो हो जाएगा प्लस टू हो जाएगा प्लस, ठीक है, ये वन हो जाएगा। उसके बाद ये कितना आ गया, थ्री आ गया, ठीक है। तो आपका जो फाइनल आंसर आया वो कितना आ गया, five A B dot three आ गया, ठीक है, सिक्सटीन, ठीक। आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो आपके पास Binary में नंबर आएगा तो उसे अगर आपको Hexadecimal में कन्वर्ट करना है तो इतने का कितना हो जाएगा, five A B dot three sixteen, ठीक है। तो आपने क्या किया, चार चार का पेयर बनाया और इसको इजीली सॉल्व आउट कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट हम आगे चलते हैं और आगे हम क्या बात करने वाले हैं अब, Decimal to binary, ठीक है। तो अभी तक हमने Binary के जितने भी कन्वर्जन थे उसे हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। तो एक बार सबसे पहले हम अपने फर्स्ट पेज पे जाते हैं और आपको बताते हैं। देखो हमने decimal to binary कंप्लीट कर लिया, binary to octal भी हमने कंप्लीट कर लिया, binary to Hexadecimal भी हम कंप्लीट कर लिए। अब हम आ जाते हैं Decimal के फैमिली में, ठीक है, और Decimal के फैमिली में आके हम इसको सॉल्व आउट करते हैं, ठीक है। तो तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम decimal to binary कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे Decimal नंबर गिवन है, इसे कन्वर्ट करना है Binary में, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक यहाँ पे लाइन खींचेंगे, ठीक है, वहाँ यहाँ पे 160 लिख लेते हैं और यहाँ पे हम 2 से क्या करने वाले हैं, इसको डिवाइड करने वाले हैं, ठीक है। तो जब 2 से आप 160 को डिवाइड करेंगे तो आपके पास कितना आता है, 8 टाइम ये जाएगा, ठीक है, ये कैंसिल, ये जीरो है तो जीरो आया और जीरो कैंसिल, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, 18 आ जाएगा, ठीक है। लेकिन आप एक चीज और यहाँ पे ध्यान देना है आपको कि क्या यहाँ पे कुछ भी रिमाइंडर बचा है, ठीक है। रिमाइंडर यहाँ पे नहीं बचा है, तो यहाँ पे रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो आ गया। तो यहाँ पे आप क्या कर लेंगे, जीरो को लिख लेंगे, ठीक है। अब फिर से 2 से इसे क्या करेंगे, आप डिवाइड करेंगे, ठीक है। 2 से और 80 को हमने डिवाइड किया तो इस, इस बार कितने टाइम जाएगा, 40 टाइम, ठीक है। रिमाइंडर क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको करके हम दिखा भी देते हैं, ठीक है। 2 से हमने क्या किया, 80 को डिवाइड किया, ठीक है। तो ये कितने टाइम जाएगा, एट टाइम, ठीक है, और ये गया, ये गया, ठीक है। तो यहाँ पे 40 आ गया और रिमाइंडर कितना है, जीरो बचा है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने रिमाइंडर लिख लिया। अब हमें क्या करना है, देखो 2 से फिर से हम इसे क्या करने वाले हैं, डिवाइड करने वाले हैं, 20 आएगा, ठीक है। तो रिमाइंडर कितना आ जाएगा, इस बार भी जीरो आ जाएगा। फिर 2 से हम क्या करेंगे, इसे डिवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये 10 आ गया, ठीक है। रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। मान लीजिए ये 220 है, ठीक है। तो हमने इसे क्या किया, 1 टाइम गया ये, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, कैंसिल आउट हो गया, जीरो जीरो से गया, यहाँ पे जीरो आ गया, 10 आ गया, रिमाइंडर जीरो आया, तो यहाँ पे हम जीरो लिख देंगे, ठीक है। अब देखो फिर से 2 से हमने इसे डिवाइड किया, ठीक है। अब 2 से और 10 में डिवाइड करने पे क्या होगा, 5 टाइम जाएगा, ठीक है, और ये कैंसिल आउट हो जाएगा, रिमाइंडर 0, ठीक है। तो ये 5 हो गया, ठीक है, और ये वाला रिमाइंडर यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, 0 आ गया। अब 2 से हमने फिर से इसे किया, ठीक है। अब 2 से 5 में डिवाइड करिए, ठीक है, तो ये 2 टाइम जाएगा, 4 और 1, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे क्या बचा, रिमाइंडर बचा 1, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम, ये देखो, ठीक है, तो यहाँ पे 2 तो आ गया, यहाँ पे कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा, ठीक है। ये वाला 2 यहाँ पे आ जाएगा और रिमाइंडर 1 बचाना तो यहाँ पे रिमाइंडर आ जाएगा, ठीक है। फिर 2 से डिवाइड करो, 2 से 2 में डिवाइड करोगे तो कितना आएगा, 1 आएगा, ठीक है। 2 में 2 का डिवाइड करोगे तो ये 1 टाइम में चला जाएगा, रिमाइंडर कितना बचा, 0 बचा। तो यहाँ पे हमने क्या लिख लिया, 0 लिख लिया, ठीक है। अब उसके बाद क्या हुआ, अब देखो 2 से फिर अगर हम 1 में डिवाइड करते हैं, ठीक है, 2 से हमने 1 में डिवाइड करना है तो ये कितना आएगा, 0 टाइम जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे 2 से जब हम 1 में डिवाइड किए तो यहाँ पे कितना आ गया, 0 आ गया, ठीक है। जैसे नीचे हमारा 0 आता है हम यहीं पे स्टॉप हो जाते हैं और ये क्या होता है, ये हमारा आंसर हो जाता है, ठीक है। और रिमाइंडर कितना बचेगा, 1 ही बचेगा, ठीक है। तो ये वाला 1 क्या हो गया, यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब उसके बाद आप क्या करो, नीचे से लेके ऊपर तक आपको लिख देना है, ठीक है, 1 0 1 0 0 0 0 0। तो ये क्या हो गया, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है।
तो आपने क्या किया, टू से डिवाइड करते जाओ, रिमाइंडर इधर लिखते जाओ, ठीक है, और जो यहाँ पे आता है क्वोशेंट वो यहाँ पे लिखते जाओ, और लास्ट में जब यहाँ पे वन आ गया और जब टू से हमने वन को क्या किया, डिवाइड किया, ठीक है, जब टू से वन को हमने डिवाइड किया तो रिमाइंडर हमारा कितना आएगा, ये वन ही आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे ये कितने बार में जाएगा, जीरो, तो ये जीरो आ गया, ठीक है, और यहाँ पे रिमाइंडर हमारा वन आ गया, ठीक है, और ये वाला जीरो यहाँ पे आ गया, ठीक है, और जैसे यहाँ पे हमें जीरो मिलता है हम वहीं पे स्टॉप हो जाते हैं, ठीक। एक प्रॉब्लम और लेके हम आपको समझा देते हैं जिससे कि आपको बिल्कुल भी इसमें कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है, और इसका हम दोनों निकालेंगे, ठीक है, Decimal to binary भी निकालेंगे और binary to decimal भी निकालेंगे, ठीक है। और ये प्रॉब्लम ना हम यहीं से उठा लेते हैं, ठीक है, जब हम जहाँ पे हमने क्या किया था, binary to decimal हमने कन्वर्ट किया था ना, ठीक है, उससे ही हम ले लेते हैं। आ, हमने नाइन को किया था, नाइन का कितना आया था, वन जीरो जीरो वन आया था, ठीक है, तो इसको हम करके देखते हैं, ठीक है, हम नाइन का ले लेते हैं, ठीक है, तो अब नाइन का है और इसको हमें कन्वर्ट करना है किसमें, binary में, ठीक है। तो हमने क्या किया, सबसे पहले यहाँ पे नाइन ले लिया, ठीक है, टू से हमने क्या किया, इससे डिवाइड किया, टू से नाइन को डिवाइड करिए तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा एट यहाँ पे आएगा, ठीक है, वन बचेगा, ठीक है, तो ये ये कितना आ गया, इसका यहाँ पे कितना आ जाएगा, ये वाला कोशिएंट यहाँ पे आ जाएगा फोर आ गया, ठीक है, और रिमाइंडर कितना बचा, वन बचा, तो वन ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद टू से फिर से हमने फोर को डिवाइड किया, ठीक है, टू को हमने डिवाइड किया फोर से, तो ये टू टाइम जाएगा, ये कैंसिल, ठीक है, तो ये कितने बार गया, टू टाइम गया, रिमाइंडर कितना आया, जीरो आया, ठीक है, तो जीरो यहाँ पे आ जाएगा। अब टू से फिर से हमने किया, ठीक है, तो टू से टू का हमने फिर से एक बार किया तो ये एक बार जाएगा और रिमाइंडर जीरो, ठीक है, तो यहाँ पे वन आ गया और रिमाइंडर कितना आ गया, जीरो आ गया, ठीक है। फिर टू से करो तो टू से वन में क्या होगा कि ये जीरो टाइम जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे जीरो आ गया, लेकिन रिमाइंडर कितना बचा, वन बचा ना, तो ये वन आ गया, ठीक है। और जैसे यहाँ पे हमें जीरो मिल गया, हमें क्या होना है, यहीं पे रुक जाना है, ठीक है, और उसके बाद यहाँ से नीचे से ऊपर जाएंगे और ये हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो ये वाला वन पहले, ये वाला जीरो, फिर ये वाला जीरो और फिर ये वाला वन, ठीक है। तो ये क्या हो गया, नाइन का binary नंबर हो गया, वन जीरो जीरो वन। अब यहाँ पे हम जाके अपना एक बार देख लेते हैं कि क्या हमारा सही है या गलत है। अब देखो वन जीरो जीरो वन तो बिल्कुल सही है, ठीक है। इसको हमने binary to decimal किया था, अभी हमने decimal to binary कर लिया, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि Decimal से binary में हम कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। अब सेम चीज़ें हम क्या करने वाले हैं कि यार हम पॉइंट में देखने वाले हैं कि अगर हमारे पास यहाँ पे पॉइंट आ जाता है तो आपको कैसे इसे सॉल्व आउट करना है, ठीक है। तो अब मान लीजिए हमने क्या है, यहाँ पे क्या है seventy five point four five six, ठीक है, और यहाँ पे बेस टेन है और इसको आपको किस में कन्वर्ट करना है, बेस टू में, ठीक है। तो आप ये देखो कि सेवेंटी फाइव और टेन है, ठीक है, तो इसका तो आप निकाल सकते हो, ठीक है। आ, जैसे हमने पीछे बताया वैसे आप करके इसका 75 का तो आप निकाल लोगे, ठीक है। तो जब इसका आप सॉल्व आउट करोगे तो आपको आंसर आ जाएगा वन जीरो जीरो वन, ठीक है, जीरो वन वन। इसको बिल्कुल आप करके देखना, ठीक है, 75 को कन्वर्ट करना Binary में तो आपको ये वाला आंसर मिल जाएगा, ठीक है। अब बात आती है कि ये 75 का तो हो गया, अब जो पॉइंट फोर फाइव सिक्स है इसका हम कैसे निकालें, ठीक है। तो हम हमें क्या करना है, हमारा मेन पॉइंट क्या है, पॉइंट फोर फाइव सिक्स है, ठीक है, और इसको आपको कन्वर्ट किसमें करना है, ये Decimal में है, इसको आपको कन्वर्ट करना है Binary में, ठीक है। तो आइए इसको हम सॉल्व करके देखते हैं। तो आपको जब इसको कन्वर्ट करना है ना Binary में Decimal के बाद वाले को, तो आपको सिंपली क्या करना होता है, फोर फोर फाइव सिक्स लिखो, ठीक है, zero point four five six लिखो, मल्टीप्लाई कर दो टू से, ठीक है। हरदम जो भी Decimal के बाद जितने नंबर है ना उनको लिखो, मल्टीप्लाई करो टू से, तो ये कितना आ जाएगा, zero point nine one two आ जाएगा, ठीक है। सेम उसके बाद अब क्या करना है आपको, देखो अब आपको दो काम करना है। ये देखो ये Decimal से पहले क्या है, जीरो है, तो आपने जीरो लिख लिया। Decimal के बाद क्या है, नाइन वन टू है, ठीक है, तो आपने क्या किया, पॉइंट नाइन वन टू यहाँ पे लिख लिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये वाली वैल्यू यहाँ पे लेके आ जाओ, ठीक है, तो zero point nine one two, फिर मल्टीप्लाई कर दो टू से, ठीक है। तो अभी कितना आएगा, इसको सॉल्व आउट करोगे तो one point eight two four आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से देखो, यहाँ पे Decimal से पहले वन है ना, तो वन लिख लो, और Decimal के बाद ये एट टू फोर है तो यहाँ पे लिख लो एट टू फोर, ठीक है। उसके बाद फिर से इसे यहाँ पे लेके आ जाओ और फिर मल्टीप्लाई कर दो टू से, तो ये इस बार कितना आ जाएगा, वन पॉइंट सिक्स फोर एट आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या है, वन है, तो यहाँ पे वन आ गया। ये Decimal के बाद जो भी है वो यहाँ पे लेके आ जाओ, ठीक है। फिर से इसको क्या करो, फिर से इसे मल्टीप्लाई कर दो टू से, ठीक है। तो इसे टू से आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये फिर से कितना आ जाएगा, वन पॉइंट नाइन टू सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद ये कितना हो गया, ये वन आ गया, तो ये यहाँ पे वन आ गया, ठीक है। और ये कहाँ कितना आ जाएगा, zero point two nine six आ जाएगा, ठीक है। फिर से आपने क्या किया, zero point two nine six को फिर से लिया और मल्टीप्लाई कर दिया टू से, ठीक है। तो ये zero point five nine two आ जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे जो जीरो है वो यहाँ पे आ जाएगा, और ये Decimal के बाद वाला कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो आपने फिर से क्या किया, zero point five nine two को मल्टीप्लाई कर दिया टू से, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, ये आ, आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा one point one eight four, ठीक है। तो यहाँ पे वन है तो यहाँ पे वन आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद वाला कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो ये प्रोसेस ऐसे ही चलती रहेंगे, ठीक है। अब जहाँ पे आपको क्या हुआ कि जीरो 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 मिल जाए, ठीक है, जीरो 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 मिल जाए, पॉइंट जीरो मिल जाए, ठीक है, वहां पे आपको रुक जाना है। अगर कहीं पे आपको पॉइंट जीरो नहीं मिलता है तो आपको कुछ स्टेप इसमें चलना है, ठीक है, और उसके बाद आपको रुक जाना है, ठीक है, और उसके बाद आपको आंसर में कितना दे देना है, ठीक है। तो इसका हम क्या बोल देंगे, देखो zero one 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 zero, ठीक है, जीरो वन वन वन, ठीक है, one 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 zero one, ठीक है, और फिर इसमें आगे ऐसे चलता जाएगा। तो इसका Decimal कितना हो गया, इतना आ गया। अगर आपको कहीं पे जीरो मिल जाता है तो आपको वहीं पे रुक जाना है, ठीक है। आ, उसके बाद हम इसका अगर Decimal में लिखते हैं तो इसका हम कितने लिखेंगे, तो देखो 75 का हमें पता है one zero zero one zero one one, ठीक है। अब उसके बाद Decimal आ गया, पॉइंट आ गया, तो यहाँ पे हमने पॉइंट लिख लिया और उसके बाद हमने क्या किया, zero one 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 zero one और ऐसे चलता रहेगा, ठीक है। और ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। I hope आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है, बातें क्लियर हो गई होंगी। तो अब हम आगे चलते हैं और देखते हैं अपना नेक्स्ट एग्जाम्पल, ठीक है, कि अब हमें क्या करना है। अब हमें करना है यार Decimal to Octal में कन्वर्ट। अभी हमने क्या किया, अभी हमने Decimal to Binary में कन्वर्ट किया था, ठीक है। इसके पहले हमने Decimal to Binary में कन्वर्ट किया था, फिर उसके बाद हमने पॉइंट वाला देखा, ठीक है, और उसके बाद हम क्या देखने वाले हैं, Decimal to Octal, ठीक है। तो आइए चलिए और स्टार्ट करते हैं अपना Decimal to Octal में कैसे कन्वर्ट किया जाए, ठीक है। तो जैसे अभी आपने Binary में क्या देखा, आपने Binary में देखा कि हम जो डिवाइड कर रहे थे वो टू से कर रहे थे, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, जो डिवाइड करने वाले हैं वो एट से करने वाले हैं, ठीक है। तो आइए देखते हैं। तो ये देखो वन बाई फिफ्टी टू हो गया ना। अब जो भी number system में कन्वर्ट करना होता है ना, उससे आपको क्या करना होता है, डिवाइड करना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम एट से करेंगे, तो एट वन फाइव टू इनको डिवाइड करो तो एक बार में जाएगा, ठीक है, ये आठ आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे दो और पाँच सात हो गया और टू हो गया, ठीक है, आठ नवा बहत्तर, ठीक है। तो ये सेवेंटी टू, रिमाइंडर कितना बचा बच्चा भैया, जीरो बचा, ठीक है। तो यहाँ पे हम चलते हैं और यहाँ पे कितना आ गया हमारा रिमाइंडर, तो जीरो आ गया, ठीक है। और यहाँ पे क्वोशेंट कितना आ गया, नाइनटीन आ गया, तो यहाँ पे नाइनटीन लिख लेंगे। फिर एट से हमने डिवाइड किया, ठीक है, तो इसको हमने एट से फिर से डिवाइड किया, तो ये कितनी बार में जाएगा, दो बार में जाएगा, सोलह आ गया, ठीक है, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, यहाँ पे रिमाइंडर कितना बचा, तीन बचा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, देखो यहाँ पे टू आ गया, ठीक है, और रिमाइंडर कितना बचा, थ्री बचा, तो यहाँ पे थ्री आ गया, ठीक है। अब फिर से एट को करो, ठीक है, तो एट को हमने किया टू से, ठीक है, तो यहाँ पे कितना आएगा, ये जीरो बार में जाएगा और रिमाइंडर टू बच जाएगा, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पे कितना हो गया, ये देखो, तो यहाँ पे तो जीरो आ गया, ये वाला जीरो यहाँ पे आ गया, ठीक है, ये रिमाइंडर कितना बचा, टू बचा, ठीक है। तो अब नीचे जैसे जीरो आ जाता है हम क्या करते हैं, रुक जाते हैं, ठीक है, आपको पता है, ठीक। और फिर नीचे से ऊपर हम जाते हैं, तो ये कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर आपका Decimal नंबर ये है और आपको Octal में कन्वर्ट करना है तो आपका जो वैल्यू आएगा वो कितना आ जाएगा, टू थ्री जीरो, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है।
तो अगर ये बातें समझ में आ गई, ठीक है, तो हम आगे चलते हैं और आगे देखते हैं कि आपको कैसे इनको सॉल्व आउट करना है, ठीक है। तो हम आगे एक Decimal में ले लेते हैं, ठीक है। अब आपको Binary से ही आपको कन्वर्ट करना है Octal में, लेकिन बीच में आपको क्या मिल गया, पॉइंट मिल गया, ठीक है। तो इसको आप कैसे हैंडल करेंगे तो इसको हम देखते हैं, ठीक है। तो अभी तक आपने क्या देखा, 125 का अगर हम Octal में कन्वर्ट कर रहे थे तो ये कितना आ रहा था, इसका तो हमें पता है ना 230 आ रहा था, ठीक है। अब हमारे पास बचा क्या, पॉइंट टू फाइव का, ठीक है। तो इसका जैसे कि अभी आपने Binary में देखा ना, हम क्या कर रहे थे, टू जो पॉइंट के बाद है, ठीक है, इसको हम लेके क्या कर रहे थे, मल्टीप्लाई कर रहे थे टू से, लेकिन वहाँ पे हम Binary में कन्वर्ट कर रहे थे, लेकिन यहाँ पे हमें Octal में कन्वर्ट करना है तो हम मल्टीप्लाई करेंगे एट से। तो आप एट से एक बार मल्टीप्लाई करके देख लीजिए तो कितना आ जाएगा इसका आंसर, जल्दी जल्दी से हम लिख लेते हैं, ठीक है। आ, तो इसका आंसर आ जाएगा आपके पास टू, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया टू, ठीक है। तो अब उसके बाद देखो टू आ गया, ये टू पॉइंट जीरो आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे देखो Decimal से पहले टू है, ठीक है, और Decimal के बाद जीरो है, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। अब देखो जैसे जीरो आया तो जीरो मल्टीप्लाई एट तो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, तो ये भी कितना हो जाएगा जीरो और ये भी जीरो, ठीक है। तो मैंने क्या बोला था, जैसे जीरो आता है हम रुक जाते हैं, ठीक है। तो ये स्टेप हमें परफॉर्म ही नहीं करना है। अब टू आ गया तो इसका कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप क्या बोल सकते हैं, टू थर्टीन पॉइंट टू का टू, ठीक है, बेस एट। तो ये हमारा आंसर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी नंबर होगा उसे मल्टीप्लाई करेंगे एट से, फिर उसका जो इंटीजर वाला टर्म है उसको अलग लिखेंगे, Decimal के बाद जो नंबर मिलेगा उसको अलग लिखेंगे, ठीक है। अगर ये जीरो नहीं आता है तब तक फिर इसको हम यहाँ पे लेंगे, मल्टीप्लाई बाई एट करेंगे, ठीक है। और फिर ऐसे ही हमारा स्टेप आगे चलता जाएगा। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ, हमें जीरो मिल गया तो हम यहीं पर रुक गए, ठीक है। और हमने ये जो पिछला एग्जाम्पल लिया था यहाँ पे हमें जीरो नहीं मिल रहा था तो हम क्या कर रहे थे, इसको आगे हम बढ़ाते जा रहे थे, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया, ठीक है, कि अगर Decimal में रहता है, ठीक है, पॉइंट में रहता है, ठीक है, तो अगर उसको Octal में decimal to octal convert करना है तो आप इसे कैसे कन्वर्ट कर पाएंगे। तो हमें क्या करना है, Decimal से Hexadecimal में कन्वर्ट करना है, ठीक है। जैसा कि आपको हमने बताया था, अगर यहाँ पे आपको decimal to binary convert करना है तो टू से डिवाइड करना है, Octal में कन्वर्ट करना है तो एट से डिवाइड करना है, ठीक है, बेस फोर में कन्वर्ट करना है तो फोर से डिवाइड करना है, ठीक है। ऐसे ही आपको decimal to hexadecimal convert करना है तो आपको बेस सिक्सटीन से क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। अब चलिए इसे हम डिवाइड करके देखते हैं सिक्सटीन से वन फिफ्टी टू को, ठीक है। तो ये कितनी बार में जाएगा, नाइन बार में जाएगा। नाइन बार में जाने के बाद ये कितना आ जाएगा आपका, सिक्सटीन मल्टीप्लाई नाइन कितना होता है बताइए, वन फोर्टी फोर होता है, ठीक है। और इन दोनों को आपस में माइनस करेंगे तो ये कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ गया हमारे पास, रिमाइंडर तो आ गया एट, ठीक है, और हमारे पास क्वोशेंट कितना आ गया, नाइन आ गया, तो नाइन यहाँ पे आ गया और एट यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है।
अब आपने क्या किया, फिर से इसको हमने क्या किया, सिक्सटीन से डिवाइड किया। अब जैसे आपने सिक्सटीन को इससे डिवाइड किया, ठीक है, तो सिक्सटीन से नाइन को डिवाइड करेंगे तो ये जीरो टाइम जाएगा और रिमाइंडर कितना आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, जीरो टाइम जाया गया और यहाँ पे नाइन आ गया, ठीक है। और जैसे जीरो मिलेगा हम क्या करेंगे, यहीं पे रुक जाएंगे और ये कितना हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा, तो नाइन एट, ठीक है। जो आंसर लिखते हैं हम नीचे से ऊपर लिखते हैं, ठीक है। और ये हो गया सिक्सटी। तो वन फिफ्टी टू अगर Decimal में है और इसको आप Hexadecimal में बोलेंगे तो आप क्या बोलेंगे, नाइन्टी एट बोलेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं, अगर पॉइंट आ गया तब क्या करना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आपने क्या देखा, 152 का तो हमने अभी पीछे निकाल के देख लिया ना, कितना आ रहा था, 98 आ रहा था, ठीक है। तो इसका तो आ गया 98। अब, अब कितना है, पॉइंट टू, टू फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे आपको हमने क्या बताया था कि यहाँ पे एक बार आपको हम दिखाते हैं कि अगर Decimal के बाद जो भी है, ठीक है, तो उसे आपको टू से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ पे Octal में था तो यहाँ पे क्या करना था, आपका Decimal के बाद जो भी नंबर है उसे एट से मल्टीप्लाई करना था, ठीक है। तो सेम चीज आपको यहाँ भी करनी है, ठीक है। पॉइंट टू फाइव है और इसको मल्टीप्लाई करिए सिक्सटीन से, तो ये कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा, ठीक है। तो पूरा ये कंप्लीट फोर आ गया, तो इसको हम क्या बोल सकते हैं, फोर पॉइंट जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे हम इंटीजर लिखते थे, ठीक है, तो इंटीजर हमारा कितना आ गया, इंटीजर आ गया फोर, ठीक है। और यहाँ पे हम पॉइंट के बाद वाला लिखते थे, तो यहाँ पे जीरो, और जैसे मुझे जीरो मिल गया हम क्या करेंगे, यहीं पे रुक जाएंगे, ठीक है। अगर यहाँ पे जीरो नहीं मिलता तो फिर से हम क्या करते हैं, सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर इसका इंटीजर लिखते हैं और फिर पॉइंट के बाद वाला, फिर उसके बाद हम मल्टीप्लाई करते हैं सिक्सटीन से, ठीक है। तो ऐसा हमारा चलता रहता है, ठीक है। हाँ, तो अभी इसका आंसर कितना आ गया, अभी इसका यहाँ पे तो हमें फोर मिल गया, तो ये कितना हो गया, फोर हो गया। तो हम इसको क्या बोल देंगे, नाइन्टी एट पॉइंट फोर, ठीक है, और इसका बेस हो गया सिक्सटीन, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो अब हम आगे चलते हैं और बात करते हैं अपने अगले कन्वर्जन के ऊपर, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें यहाँ तक समझ में आ गई। तो अब हमारा जो नेक्स्ट कन्वर्जन है वो क्या है, Octal टू Decimal, ठीक है। हाँ, तो इसके पहले हम अपने पहले पेज पे जाते हैं और वहाँ पे आपको चीज़ें हम दिखा देते हैं कि जो हमारी यहाँ पे जो Binary Decimal वाली फैमिली थी वो क्या हो गई, कंप्लीट हो गई, ठीक है। Decimal to binary, decimal to octal, decimal to Hexadecimal हमने देख लिया। अब हम Octal वाले अपने फैमिली को चालू करते हैं और सबसे पहला इसमें क्या देखने वाले हैं, Octal टू Binary कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आते हैं और हम अपने स्टार्ट करते हैं Octal टू Decimal में कन्वर्ट करना, ठीक है। तो Octal टू Decimal में कन्वर्ट करने से से पहले आपको एक चीज़ मैं याद दिला दूं, ठीक है, कि Decimal से जब हम Binary में कन्वर्ट कर रहे थे तो हम क्या कर रहे थे, टू की पावर जीरो यहाँ पे लिख रहे थे, टू की पावर वन लिख रहे थे, टू की पावर टू लिख रहे थे, ऐसे लिख रहे थे। फिर उसके बाद हम मल्टीप्लाई कर रहे थे। सेम चीज़ें यहाँ पे भी आपको करनी है। देखो ये वन फाइव टू है ना, तो इसको हमने क्या किया, यहाँ पे ऐसे लिख लिया, ठीक है। उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, देखो एट की पावर जीरो लिखेंगे, एट की पावर वन लिखेंगे, एट की पावर टू लिखेंगे, ठीक है। और उसके बाद इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो और आपस में प्लस कर दो, ठीक है। तो एट का स्क्वायर मल्टीप्लाई वन प्लस ये फाइव मल्टीप्लाई एट का power one plus two multiply eight का पावर जीरो, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ये एट का स्क्वायर कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये फाइव मल्टीप्लाई फोर कितना आ जाएगा, फोर्टी आ जाएगा, ठीक है, चालीस हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद हम क्या करने वाले हैं, ये फोर्टी हो गया, ठीक है, और टू मल्टीप्लाई एट की पावर जीरो कितना होता है, वन होता है, तो ये कितना हो जाए हो जाएगा, टू हो जाएगा, ठीक है। अब इसको एक बार आप इनको सम करिए तो कितना आ जाएगा ये sixty four plus forty plus two, तो ये कितना आ गया, ये आ गया सिक्स और ये आ गया टेन, तो वन जीरो सिक्स आ गया, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा वन जीरो सिक्स के और यहाँ पे बेस टेन हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, Octal टू Decimal आपको कन्वर्ट करना है, तो आप क्या करेंगे, एट की पावर जीरो, एट की पावर वन, एट की पावर टू ऐसे लिख लीजिए इनके ऊपर, ठीक है, और फिर मल्टीप्लाई करके प्लस कर लीजिए, ठीक है। और वहीं पे आपको क्या करना था, binary to Decimal अगर कन्वर्ट करना था तो आप क्या कर रहे थे, binary to Decimal वाले में, ठीक है, आप क्या कर रहे थे, अगर मान लीजिए वन वन जीरो है, ठीक है, तो आप क्या कर रहे थे, वन वन जीरो, ठीक है, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू टू की पावर टू लिख रहे थे, ठीक है। उसके बाद आप इसे मल्टीप्लाई कर रहे थे और फिर इनको प्लस कर रहे थे। सेम काम यहाँ पे भी हमें करना है, ठीक है, सब एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या करना है, आपको एट की पावर जीरो, एट की पावर वन, एट की पावर टू से मल्टीप्लाई करना है। तो आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो अब नेक्स्ट हम क्या देखते हैं कि अगर हमें Octal टू Decimal में ही कन्वर्ट करना है, लेकिन अगर उसमें पॉइंट आ जाता है तो फिर उसे आप कैसे करेंगे, ठीक है। हाँ, तो हमने क्या देखा था कि Binary से Decimal में जब कन्वर्ट करे थे और उसमें पॉइंट आता था, ठीक है, तो उस टाइम पे हम क्या करते थे उसको एक बार हम देख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया था, टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू ऐसे हम चल रहे थे, ठीक है, पॉइंट से पहले, ठीक है। और पॉइंट के बाद हम क्या चल रहे थे, टू की पावर माइनस वन, टू की पावर माइनस टू, टू की पावर माइनस थ्री, ऐसे चल रहे थे। तो सेम काम अब हम यहाँ पे भी वही करने वाले हैं, ठीक है। आ, क्या करने वाले हैं आइए देखते हैं और आपको समझाते हैं, ठीक है। हमने क्या किया, इनको सेम टू सेम फिर से हमने ऐसे लिख लिया, ठीक है, यहाँ पे हम लिख लेते हैं, ठीक। अब उसके बाद हमने क्या किया, यहाँ पे एट के पावर जीरो लिख लिया, ठीक है, और ये कितना हो गया, एट के पावर वन हो गया, और ये कितना हो गया, एट के पावर टू हो गया, ठीक है। और यहाँ पे एट के पावर माइनस वन हो जाएगा, एट के पावर माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे Octal में कन्वर्ट करना है ना, तो वहाँ पे Binary में, Binary में था, ठीक है, तो Binary में था तो यहाँ पे हम टू लिखते थे, लेकिन यहाँ पे क्या है, Octal में है, तो यहाँ पे एट लिखेंगे, ठीक है। तो एट के पावर माइनस वन, एट के पावर माइनस टू, ठीक है। अब आगे से हम पीछे जाएंगे यहाँ Decimal के बाद वालों में, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो गया, आइए इसको हम सॉल्व करते हैं थोड़ा सा, ठीक है।
वन वन मल्टीप्लाई एट के power square plus five multiply eight के power one plus two multiply eight के पावर ज़ीरो, ठीक है। और ये वाला पॉइंट यहाँ पे आ गया, ठीक है। और ये टू मल्टीप्लाई एट के power minus one plus eight multiply eight के पावर माइनस टू, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, इसको तो अभी हमने सॉल्व किया था तो वन सिक्सटी आ रहा था, ठीक है। यहाँ पे आप पीछे देख लीजिए वन वन जीरो सिक्स आ रहा था, ठीक है। तो ये कितना आ रहा था, वन जीरो सिक्स आ रहा था, ठीक है। और उसके बाद अब इसको हम देखते हैं, देखो ये टू मल्टीप्लाई कितना हो गया, ये वन बाई एट हो गया, ठीक है, प्लस एट मल्टीप्लाई ये कितना हो जाएगा, एट बाई एट का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो इनको जब आप क्या करेंगे, सॉल्व आउट करेंगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा कितना, इनको आप एक बार करके देखिए, टू बाई एट प्लस, ठीक है, eight multiply by one by eight का स्क्वायर, मतलब ये एट एट से गया तो यहाँ पे एट बचा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, इसको सॉल्व आउट कर लो, ठीक है, two by eight plus one by eight, ठीक है। तो इसको अगर आप सॉल्व आउट करेंगे तो ये आपका आ जाएगा, इसको मैं सॉल्व सॉल्व कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये जीरो पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, ठीक है। और ये कितना आ जाएगा, one divide by eight equal to आ जाएगा one zero point one two five, ठीक है। और इनका अगर हम सम कर दें तो ये कितना आ जाएंगे, ये आ जाएंगे आपका zero point three zero point three seven five के आसपास आ जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा one zero six point three seven five, ठीक है। तो ये हमारा कितना हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो I hope आपको चीज़ें यहाँ तक समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या देख लिया कि Octal टू Decimal कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट अब हम क्या देखने वाले हैं, Octal टू Binary कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये काफ़ी सिंपल होता है, ठीक है। हमने क्या किया था, जब binary to Octal कन्वर्ट किया था तो वहाँ पे हमने तीन तीन का पेयर बनाया था, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे भी तीन तीन का पेयर ही बनाना है, ठीक है। वन हो गया, थ्री हो गया, थ्री हो गया। अब देखो थ्री का Binary कितना होता है, वन वन होता है, ठीक है। थ्री का Binary कितना होता है, वन वन होता है, ठीक है। वन का Binary कितना होता है, वन होता है। अब इनका तीन तीन का हमें पेयर बनाना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक जीरो यहाँ पे एड ऑन करूंगा, ठीक है। ये दो ही नंबर है तो एक जीरो यहाँ पे जोड़ूंगा, ठीक है। ये ये एक नंबर है तो दो जीरो यहाँ पे जोड़ूंगा, ठीक है। तो जो हमारा आंसर होगा वो कितना आ जाएगा, zero zero one zero one one, ठीक है, जीरो वन वन। अब देखो ये क्या हो गया, ये हमारा इसका आंसर हो गया, ठीक है। लेकिन लेकिन एक चीज आप यहाँ पे ध्यान दो कि ये जो जीरो है, ठीक है, इसका कोई मतलब नहीं है, ये तो इनवैलिड है, ठीक है। इसके आगे वाला तो इनको हम हटा देंगे तो जो हमारा आंसर आएगा वो कितना हो जाएगा, one zero one one zero one हो जाएगा, ठीक है। ये हमारा आंसर आ जाएगा। अब मान लीजिए एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं और फिर आपको समझ में और अच्छे से आ जाएगा। जैसे सेवन सेवेंटी थ्री है, ठीक है, और ये किस में है, Octal में है, और इसे आपको कन्वर्ट करना है Binary में, ठीक है। आपने क्या किया, आपने सेवन लिख लिया, यहाँ पे थ्री लिख लिया, थ्री का Binary कितना होता है, वन वन होता है, ठीक है। सेवन का Binary कितना होता है, वन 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 होता है, ठीक है। अब आपने क्या किया, तीन तीन का पेयर बनाना है, तो ये तो तीन का पहले से पेयर बना हुआ है, ये तीन का पेयर बनाना है, तो आपने क्या किया, यहाँ पे एक जीरो और ऐड कर लिया, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, one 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 zero one one आ जाएगा, ठीक है। हाँ, तो ये हमारा कितना हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, इनका डिजिट अलग अलग लिख लो, ठीक है, फिर उनका Binary लिख लो, फिर तीन तीन का क्या कर दो, पेयर बना दो। जहां पे तीन का पेयर नहीं बन रहा वहां पे जीरो अपने आप एड ऑन करो, ठीक है। और लास्ट में अगर जीरो आपने ऐड किया है वो इनवैलिड होता है, उसको आपको क्या करना है, सिंपली हटा देना है, ठीक है। तो आपको यहाँ तक चीजें समझ में आ गई होंगी। तो अब हम बात कर लेते हैं Octal टू Hexadecimal हम कैसे कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। I hope ये चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। तो अब हम नेक्स्ट चलते हैं और अपना देखते हैं कि Octal से Hexadecimal में कैसे कन्वर्ट किया जाए, ठीक है। तो Octal टू Hexadecimal कन्वर्ट करने के लिए सबसे सिंपल सा मेथड यही है कि आप इसे Octal टू Binary में कन्वर्ट कर लीजिए, ठीक है। और Binary से Hexadecimal में कन्वर्ट करना आपको पता है, ठीक है। आ, तो ये तीन स्टेप हम फॉलो करने वाले हैं। तो अब देखो यहाँ पे क्या है, थ्री थ्री फोर फाइव है, ठीक है। इसको अगर हम Binary में कन्वर्ट करेंगे तो आपको हमने क्या बताया, थ्री फाइव फोर और फाइव ऐसे लिख लीजिए, ठीक है। इसका Binary कितना होता है, वन वन, ठीक है। इसका Binary कितना होता है, वन जीरो जीरो, ठीक है। इसका Binary कितना होता है, वन जीरो वन, ठीक है। अब तीन तीन का पेयर बनानी होती है, ठीक है। तो हमने क्या किया, ये तो तीन का पेयर पहले से है, ये भी तीन का पेयर पहले से है, ये तीन का पेयर नहीं है तो एक जीरो यहाँ पे आ गया, ठीक है। तो इसको जब हम Binary में लिखेंगे तो कितना आ जाएगा, ये zero one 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 zero zero one zero one, ठीक है। और उसके बाद आपको मैंने यहाँ पे क्या समझाया था पीछे कि जब भी हमारा जो यहाँ लास्ट में जीरो स्टार जो हम ऐड किए होते हैं, ठीक है, इनको हम हटा देते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक स्टार जीरो हमने यहाँ पे ऐड किया है, तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हटा देंगे, ये वाला जीरो, ठीक है। तो हमारा जो आ गया Binary में वो कितना आ गया, one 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 zero zero one zero one, ठीक है, ये आ गया। अब अब आपको क्या करना है, ये तो आपको Binary में मिल गया, ठीक है। अब इसको आपको कन्वर्ट करना है Hexadecimal में, तो आपको Binary से Hexadecimal में कन्वर्ट करना हमने आपको बताया था, ठीक है, कि आपको क्या करना होता है, सिंपली आपका चार चार का पेयर बनाना होता है, ठीक है। तो फोर फोर का पेयर बना लेते हैं, तो ये कितना आ गया, ये फोर हो गया, ठीक है, और ये भी कितना हो गया, फोर का पेयर बन गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो तो ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका, इसे कैसे हम सॉल्व करेंगे वो देख लेते हैं, ठीक है। ये आ गया टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक है। तो ये ये कितना आ गया, ये ये तो जीरो आ गया, ठीक है, यहाँ पे जीरो आ गया, ठीक है, प्लस टू की पावर टू मल्टीप्लाई वन कितना आ गया, फोर आ गया, ये भी जीरो आ गया, और ये कितना आ गया वन, तो ये कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ गया, फाइव आ गया। अब इसको हम देखते हैं एक बार, तो ये कितना है, वन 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 जीरो है, ठीक है। टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक है। तो इनको सॉल्व आउट करो तो ये कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा, ये फोर आ जाएगा, ठीक है, और ये टू आ जाएगा और ये कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ये कितना आ गया, फोर्टीन हो गया टोटल, ठीक है। आ, तो यहाँ पे कितना आ गया, फोर्टीन आ गया। अब फोर्टीन को हम क्या बोलते हैं Hexadecimal में, वो यहाँ पे आपको हम दिखा देते हैं, ठीक है। ये आपको हमने पहले ही बताया था, फोर्टीन को हम बोलते हैं ई, ठीक है। तो हम चले जाते हैं और अपने फोर्टीन के जगह पे क्या लिख लेंगे, ई लिख लेंगे, ठीक है। ये कितना हो गया, ई हो गया, ठीक। तो इसको हमने क्या बोल दिया, इसको हमने बोल दिया ई फाइव सिक्सटीन, ठीक है। तो अब हम अगर फाइनली अपना आंसर बोले तो ये कितना हो जाएगा कि यहाँ पे आ जाएगा ई फाइव, ठीक है। तो अगर थ्री फोर फाइव है बेस एट में, तो इसको अगर हम Hexadecimal में कन्वर्ट करेंगे तो ये हमारा आंसर कितना आएगा, ई फाइव आ जाएगा, ठीक है। आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो अभी हमने क्या देख लिया, Octal to Hexadecimal भी देख लिया, ठीक है। तो हम चलते हैं और यहाँ पे अब देखते हैं कि जो हमारा Octal वाला जो फैमिली था, ठीक है, Octal to binary, ठीक है, Octal to Decimal, ठीक है, Octal to Hexadecimal, ये कंप्लीट हो गया। तो अब हम बातें करेंगे Hexadecimal to binary, ठीक है। तो Hexadecimal का जो फैमिली है उसके ऊपर हम चलते हैं और एक एक चीज यहाँ पे अब हम देखने वाले हैं, ठीक है। आ, तो अब सबसे पहला इसमें कन्वर्जन क्या है कि Hexadecimal से हमें कन्वर्ट करना है Decimal में, ठीक है। तो इसको हम कैसे कन्वर्ट कर पाते हैं, आइए उसे हम समझते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, वन हो गया, ठीक है। और यहाँ पे आप सिंपली क्या करिए कि जैसा कि हमने आपको पीछे बताया था वही चीज़ें यहाँ पे आपको करना है फिर से, ठीक है। यहाँ पे हमने वन लिख लिया, फाइव लिख लिया, टू लिख लिया और ए लिख लिया, ठीक है। और ये सिक्सटीन की पावर जीरो, सिक्सटीन की पावर वन, ठीक है, और ये सिक्सटीन की पावर टू हो गया और ये सिक्सटीन की पावर थ्री हो गया, ठीक है। तो इसके बाद आपको क्या करना होता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होता है, इन दोनों को मल्टीप्लाई, इन दोनों को मल्टीप्लाई और फिर इनको आपस में प्लस कर देना होता है, ठीक है। तो सेम काम हम करने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, इनका मल्टीप्लाई किया, देन इनको प्लस किया, फिर मल्टीप्लाई किया और फिर इनको प्लस कर दिया, ठीक है। अब देखो ये सिक्सटीन की पावर थ्री कितना होता है आपको पता है, फोर जीरो नाइन सिक्स हो गया, ठीक है। अब सिक्सटीन की पावर टू मल्टीप्लाई फाइव अगर आप करते हैं तो ये कितना आ जाएगा, one one two eight zero आ जाएगा, ठीक है। और फिर सिक्सटीन की पावर वन मल्टीप्लाई टू करेंगे तो थर्टी टू आ जाएगा, ठीक है। और सिक्सटी की पावर जीरो कितना होता है, वन होता है, ठीक है। सिक्सटी की पावर जीरो कितना होता है, वन होता है, ठीक है। और ए इक्वल टू कितना होता है, टेन होता है, जैसा कि हमने यहाँ पे पीछे देखा था, ठीक है, कि जो हमारा ए होता है वो कितना होता है, टेन होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको पता है। तो यहाँ पे हम आते हैं फिर से, कहाँ पे गया, यहाँ पे आते हैं, ठीक है। और हमने क्या किया, यहाँ पे वन मल्टीप्लाई टेन कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, ठीक है। इनको अगर आप सॉल्व आउट करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा फाइव फोर वन एट, ठीक है। तो ये हमने क्या किया, अपना Decimal में कन्वर्ट कर लिया, ठीक है। तो ये हमारा Hexadecimal में था और ये हमने किसमें कन्वर्ट कर लिया, Decimal में कन्वर्ट कर लिया। नाउ आगे चलते हैं।
और बात करते हैं कि अगर हमारे पास यहाँ पे पॉइंट आ जाता है फिर हम कैसे करेंगे, ठीक है। तो इसका तो आपने देख लिया, इसका कितना आ रहा था हमारे पास आंसर, वो एक बार बता दो कि फाइव फोर वन एट आ रहा था, ठीक है। आ, तो ये कितना आ गया, फाइव फोर वन एट आ गया, ठीक है। अब हमने क्या किया, पॉइंट टू फाइव है, ठीक है, इसको भी हमें किसमें कन्वर्ट करना पड़ेगा, इसको भी हमें Decimal में कन्वर्ट करना पड़ेगा, ये Hexadecimal में है, ठीक है। तो आपको हमने पीछे क्या बताया था, एक बार उसको हम फिर से समझाते हैं। वन फाइव टू ए, ठीक है, और यहाँ पे हमने पॉइंट लगा लिया, यहाँ पे टू लगा लिया, यहाँ पे फाइव लगा लिया। अब मैंने इधर जाते टाइम क्या बोला था कि सिक्सटी की पावर जीरो से चालू करेंगे और इसको हम बढ़ाते जाएंगे, ठीक है। और लेकिन अगर हम पीछे जाते हैं तो हम क्या करते हैं कि सिक्सटीन की पावर माइनस वन से चालू करते हैं और एक एक इसे डिक्रीज करते हुए जाते हैं, ठीक है। तो ये कितना हो गया, सिक्सटीन की power three multiply one plus five multiply sixteen की पावर टू प्लस, ठीक है, टू मल्टीप्लाई सिक्सटीन की पावर वन प्लस, इसे हम टेन बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा सिक्सटीन की पावर जीरो मल्टीप्लाई टेन, ठीक है, ये डॉट आ गया, ठीक है, टू मल्टीप्लाई सिक्सटीन की पावर माइनस वन, ठीक है, प्लस फाइव मल्टीप्लाई सिक्सटीन की पावर माइनस टू, ठीक है। इसकी वैल्यू आपको पता है कितनी है, फाइव फोर वन एट है, ठीक है। इनकी वैल्यू आपको निकालनी है, तो टू मल्टीप्लाई कितना आ गया, आ जाएगा वन, वन बाई सिक्सटीन आ जाएगा, plus five multiply one by sixteen का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो जब इनको आप सॉल्व आउट करेंगे तो ये आपके पास कितना आ जाएगा, ये आपके पास आ जाएगा one four four five three one two five, ठीक है। तो आपका आंसर जो फाइनली आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, फाइव फोर वन एट, ठीक है, point one four four five three one two five, ठीक है। तो ये आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। नाउ आगे हम चलते हैं और हम अपना अगला जो टर्म है उसके ऊपर चलते हैं और बात करते हैं कि अगर आपको Hexadecimal से Binary में कन्वर्ट करना है तो आप इसे कैसे कन्वर्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो Hexadecimal से Binary में कन्वर्ट करना है तो सिंपली आप क्या करेंगे, देखो यहाँ पे वन हो गया, ठीक है, ये वन हो गया, ये फाइव हो गया। अब देखो Binary से Hexadecimal में कन्वर्ट करने के लिए हम क्या कर रहे थे, चार चार का पेयर बना रहे थे, ठीक है। तो सेम काम यहाँ पे करने वाले हैं। देखो यहाँ पे इनका सबसे पहले Decimal लिख लेते हैं, तो इसका वन होता है, इसका वन होता है और इसका क्या होता है, वन जीरो वन होता है, ठीक है। अब चार चार का आप पेयर बना लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे एक बीट कम है तो यहाँ पे जीरो जोड़ लिया, ठीक है। यहाँ पे तीन कम है तो तीन जीरो लगा लिया, यहाँ पे तीन कम है तो यहाँ पे तीन जीरो लगा लिया, ठीक है। तो जो हमारा आंसर आएगा वो कितना आ जाएगा, इनको आपस में कंबाइन कर दो, ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है। ये हमारा कितना हो गया, आंसर हो गया। लेकिन, लेकिन इसमें एक एक चीज़ क्या करनी है आपको, ये वाला जो एक्स्ट्रा है, ठीक है, इनको हटा देना है, ठीक है। हाँ, तो ये लास्ट में जो एक्स्ट्रा है इनको हटा देना है, तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, वन जीरो जीरो जीरो, ठीक है, वन जीरो वन जीरो वन, ठीक है। ये हमारा क्या, क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। I hope आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई, ठीक है। अगर आप इसको रखते हैं फिर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिर भी सही है, ठीक है, लेकिन इसको हम क्या करते हैं, हटा देते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। तो अब नेक्स्ट हम क्या देखते हैं कि Hexadecimal से ही Binary में हम कैसे कन्वर्ट करें, लेकिन क्या हुआ कि यहाँ पे बीच में पॉइंट आ गया, ठीक है। तो आपको सेम चीज़ें करनी है, वन फाइव टू ए, ठीक है, पॉइंट टू फाइव हमने लिख लिया। अब देखो कि आपको ए, ए का मतलब क्या होता है, ए का मतलब होता है टेन, ठीक है। तो टेन का Binary कितना होता है आपको पता है, वन जीरो वन जीरो होता है, ठीक है। टू का Binary कितना होता है, वन जीरो होता है, ठीक है। फाइव का Binary कितना होता है, वन जीरो वन होता है, ठीक है। वन का Binary कितना होता है, वन होता है, ठीक है। ऐसे ही टू का Binary कितना होता है, वन जीरो होता है, और फाइव का कितना होता है, वन जीरो वन होता है। अब आपको क्या करना है, चार चार का पेयर बनाना है। तो ये तो पहले से फोर का पेयर है, ठीक है, ये नहीं है तो यहाँ पे दो जीरो ऐड कर दो, ठीक है। ये भी फोर का पेयर नहीं है, ठीक है, तो एक जीरो यहाँ पे ऐड किया, ये फोर का पेयर नहीं है तो ए, तीन जीरो यहाँ पे ऐड किया, ये फोर का पेयर नहीं है तो दो जीरो यहाँ पे ऐड किया, ये भी फोर का पेयर नहीं है तो एक जीरो यहाँ पे ऐड किया। अब तो अब हमने क्या किया, इन सबको आपस में कंबाइन कर दिया, ठीक है। जीरो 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 वन, ठीक है, zero one zero one, zero zero one zero, ठीक है, वन जीरो वन जीरो, ठीक है। यहाँ पे पॉइंट है तो यहाँ पे पॉइंट आ गया zero zero one zero, zero one zero one, ठीक है। तो ये हमारा कितना आ जाएगा, ये Binary में हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो कि ये यहाँ पे क्या है, एक चीज कि ये तीनों को आप क्या कर सकते हैं, ये तीनों बीट को आप निकलेट कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमने ये एक्स्ट्रा यहाँ पे यूज किया था, ठीक है, और ये कहीं बीच में नहीं आ रहा तो ये कोई भी हमारे वैल्यू को क्या करेगा, इफेक्ट नहीं करेगा। तो जो लास्ट वाली बीट है इनको आप क्या कर सकते हैं, निकलेट कर सकते हैं। नाउ चलते हैं आगे और बात कर लेते हैं Hexadecimal to octal, ठीक है। अगर आपके पास वैल्यू Hexadecimal में है और आपको कन्वर्ट करना है उसे Octal में, तो आप इसे कैसे कन्वर्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो आपका वैल्यू किस में है, Hexadecimal में, आपको कन्वर्ट किस में करना है, Octal में। तो इसका कोई डायरेक्ट मेथड नहीं है। आपने क्या किया, Hexadecimal से सबसे पहले कन्वर्ट कर लो Binary में, और देन Binary से इसे कन्वर्ट कर लो Octal में, ठीक है। तो इसको जब हमने क्या किया था कि Hexadecimal में कन्वर्ट, Hexadecimal से Binary में कन्वर्ट किया था, तो हमारे पास कितनी वैल्यू आई थी वो हम देख लेते हैं एक बार, ठीक है। तो इसको हमने आ, शायद हाँ यहाँ पे हमने कन्वर्ट किया है ना, तो इसकी वैल्यू कितनी आई है वो देखते हैं। तो हम पूरा ही ले लेते हैं, ठीक है। अभी जीरो जीरो जीरो, ठीक है, इसको लिख लेते हैं कि ये कितने आ गए, जीरो जीरो जीरो, ठीक है। उसके बाद है ये one, one zero one zero, ठीक है, वन जीरो वन जीरो, तो यहाँ पे लिख लेते हैं वन जीरो वन जीरो, ठीक है। उसके बाद ये कितना है, यहाँ पे वन जीरो जीरो वन, ठीक है, वन जीरो जीरो वन, तो यहाँ पे ले लिया वन जीरो जीरो वन, ठीक है। उसके बाद कितना है, जीरो वन जीरो वन, ठीक है, zero one zero one, zero one zero one, और लास्ट में एक जीरो यहाँ पे था, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने क्या किया, सेम टू सेम यहाँ से लिख लिया, ठीक है। अब ये किस में कन्वर्ट हो गया, ये कन्वर्ट हो गया binary में, ठीक है। इसको हमने किसमें कन्वर्ट कर दिया, binary में। अब binary से octal में कन्वर्ट करने के लिए आपको मैंने क्या बताया था, तीन तीन का पेयर बना लीजिए, ठीक है। तो तीन का ये पेयर हो गया, तीन का ये पेयर हो गया, तीन का ये पेयर हो गया और तीन का क्या हो गया, ये पेयर हो गया। और इसे इसे अभी निगलेक्ट कर देते हैं, ठीक है। हाँ, तो इसको हटा दो, तो ये हमारा हमारा वन तक बचा हुआ था, ठीक है। तो अगर अगर मैं इसको फिर से लिख लूँ तो one zero one zero one हो गया, ठीक है, zero zero one zero one zero one zero ये हो गया, ठीक है। तीन तीन का पेयर बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ, हमने पेयर क्या हुआ बना लिया, ठीक है। यहाँ पे दो जीरो हमें एक्स्ट्रा ऐड करना पड़ेगा, ठीक है, तीन का पेयर बनाने के लिए। अब इसकी ये कितना होता है, ये होता है टू, ठीक है। ये कितना होता है, ये होता है फाइव। Binary में देखें तो वन जीरो वन कितना होता है, फाइव होता है, ठीक है। और वन जीरो जीरो कितना होता है, फोर होता है, ठीक है। जीरो वन जीरो कितना होता है, टू होता है, ठीक है। और ये कितना होता है, वन होता है। तो आप क्या बोल सकते हैं कि one two four five two, ठीक है, ये कितना हो जाएगा octal में इस, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। तो इसका आंसर कितना हो गया, one two five four five two, ठीक है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। नाउ नेक्स्ट अब हम क्या देखते हैं कि अगर Decimal में आ जाता है, ठीक है, और आपको Hexadecimal से octal में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो इसका भी आपको क्या पता है, इसका आपको binary पता है, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया था, यहाँ पे हमने binary निकाला हुआ था, ठीक है। हाँ, तो ये हमारे पास binary है। अब देखो इसकी वैल्यू कितनी आई, इसकी वैल्यू आई वन फोर फाइव, ठीक है, वन टू फोर फाइव टू ये आई थी, ठीक है। यहाँ से जब हमने octal में निकाला था तो ये वाली वैल्यू आई थी, ठीक है। अब उसके बाद हमने क्या किया, डॉट कर दिया, ठीक है। अब डॉट पॉइंट के बाद जब हम binary से octal निकालते हैं तो कैसे निकालते थे, इधर से हम पेयर बनाना चालू करते थे, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ये हमने तीन तीन का पेयर बनाना होता था ना, ठीक है। तो इसको हम तीन तीन का पेयर बना देते हैं, ठीक है। यहीं पे आपको इससे हम समझा देते हैं, ठीक है। तीन तीन का हमने क्या किया, पेयर बना दिया, एक जीरो यहाँ पे ऐड कर दिया। ये कितना है, ये वन हो गया, ठीक है। ये भी कितना हो गया, ये भी वन हो गया, ये कितना हो गया, टू हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा, तो इसका आंसर आ जाएगा, यहाँ पे आपको बता देते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा one two four five two, ठीक है। और पॉइंट, और पॉइंट के बाद जब इसको मैंने binary से octal में कन्वर्ट किया, ठीक है, तो ये कितना आ रहा था, वन वन टू, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, वन वन टू, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें समझ में आ गई होंगी ना। अब हम आगे चलते हैं और एक अपना जितना भी हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है, एक एग्जाम्पल से, ठीक है, सारी चीज़ें हमारी क्या हो जाएंगी, क्लियर हो जाएंगी। तो आइए इसको हम देखते हैं और इस एग्जाम्पल को हम सॉल्व आउट करते हैं, ठीक है। हमारे पास क्या है कि ये binary में दिया हुआ है, ठीक है, और इसको कन्वर्ट किस में करना है, बेस फोर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो हमारे पास वन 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 जीरो है, ठीक है। तो अगर आपको बेस फोर में कन्वर्ट करना है तो आप क्या करेंगे, सिंपली दो दो का पेयर बनाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे दो दो का हमने क्या किया, पेयर बना दिया। तो इसको हम क्या कितना बोलेंगे, ये टू होता है और वन वन कितना होता है, binary में थ्री होता है, ठीक है।
तो आपने क्या किया, ये इसका जो हमारा आंसर आएगा ये कितना आ जाएगा, तो यहाँ पे देखो वन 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 जीरो हो गया, ठीक है, और इसका बेस टू है, ठीक है, तो थ्री टू फोर, ठीक है, ये हमारा एक आंसर आ गया, ठीक है। दूसरा, इसको अगर कन्वर्ट करना है बेस एट में तो आप कैसे कन्वर्ट करेंगे उसको हम देखते हैं। देखो ये वन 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 जीरो हो गया, ठीक है, तीन तीन का पेयर बना दो, ठीक है, यहाँ पे जीरो जीरो हो गया, ठीक है, और इसको हम कितना बोलते हैं, ये आपका हो जाएगा टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, ठीक है, तो ये कितना आ गया फोर प्लस टू, ठीक है, ये कितना हो गया सिक्स हो गया, और ये कितना होता है वन होता है, ठीक है, तो ये कितना आ जाएगा आपका सिक्सटीन, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, वन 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 जीरो की power base two equal to sixteen होता है बेस एट, ठीक है, तो ये भी हमने निकाल दिया। अब देखो वन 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 है, ठीक है, वन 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 जीरो है, और इसको आपको कन्वर्ट करना है बेस सिक्सटीन में, ठीक है, तो आप इसे कैसे कन्वर्ट कर पाएंगे वो हम देखते हैं। तो आपको क्या करना है, चार चार का पेयर बनाना है, ठीक है, तो हम यहाँ पे इसे लिख लेते हैं, ठीक है, और हमने चार का पेयर बना दिया, तो ये तो एक ही बार में एक ही पेयर में आ गया ना ये पूरा, ठीक है। तो अब ये देखो ये किसका binary नंबर है, ठीक है, तो यहाँ पे टू की पावर जीरो, टू की पावर वन, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, ठीक है, तो इनको मल्टीप्लाई करो तो ये एट आ जाएगा, आ गया, ठीक है, इनको मल्टीप्लाई करो फोर आ जाएगा, इनको मल्टीप्लाई करो टू आ जाएगा, ये जीरो हो गया, ये कितना आ गया फोर्टीन हो गया, ठीक है। अब फोर्टीन को हम क्या बोलते हैं बेस सिस्टम में ई बोलते हैं, ठीक है, तो इसका कितना आ जाएगा कि one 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 zero base two equal to E base sixteen होता है, ठीक है। तो आई होप आपको यहाँ तक चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। तो यहाँ तक आपको कोई भी डाउट नहीं होगा। तो हमने आज क्या देख लिया, देखो उसके बाद हमने आज कंप्लीट आपको बताते हैं कि आज हमने क्या क्या देख लिया। हमने देख लिया यार Hexadecimal to binary भी कन्वर्जन हमने देख लिया, ठीक है, Hexadecimal to decimal में देख लिया, Hexadecimal to octal में भी हमने देख लिया, ठीक है, ये वाला हमने एग्जाम्पल भी कर लिया, ठीक है, और सबका हमने क्या देखा, फ्रैक्शन भी देखा, ठीक है, कि अगर फ्रैक्शन में आता है तो आपको कैसे सॉल्व आउट करना है, ठीक है, या पॉइंट में आते हैं तो आपको कैसे सॉल्व आउट करने हैं, ठीक है। तो आज हमने क्या किया, more than one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen sixteen, हमने सिक्सटीन कन्वर्जन देख लिया। अगर आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम देने जाते हैं, ठीक है, या कोई भी आप यूनिवर्सिटी का एग्जाम देने जाते हैं, ठीक है, डिजिटल आप पढ़ते हैं या कंप्यूटर साइंस का कोई भी टॉपिक आप पढ़ते हैं, ठीक है, या मैथ में आप कोई भी काम करते हैं, ठीक है, आज तो आपको अगर कन्वर्जन आएगा, ठीक है, number system में, तो इसके बाहर नहीं आएगा, ठीक है। सारा कन्वर्जन एक वीडियो में आपको मिल गया। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो चैनल को लाइक Share Subscribe करना मत भूलना, ठीक है, और इस वीडियो को अपने फ्रेंड के साथ Share करना भी मत भूलना। तो ये वीडियो बनाने में हमें काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है, ठीक है, तो इसलिए अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो चैनल को Subscribe करना मत भूलना। Thank you so much.